परमेश्वर ने अपने जय से आपको बनाया है वो कैसर का है वो कैसर को दिया जाए और जो परमेश्वर का है वो परमेश्व को दिया जाए परमेंद्वर के सबस्क पाए वो परमेश्वर के जाए अपने जाए कि अच्छी नच्छी लिघ्ट आप करें एक रहा हुआ हुआ है प्रश्राइब प्रश्राइब मसी के देखो जागरुत होना है और आज की रात में आपको छालंज करता हूँ शुनौती देता हूँ बढ़ा हाँ आप से सुनना चाहता हूँ क्योंकि ऐसे दिन जो मुझे आशीज दे ऐसे दिन खतम होने वाले है अबी और सिर्फ मुझे आशीज दे मुझे आशीज दे के सुसमाचार चर्चों का कलीसियों का नाश कर रहे है और सावत हो जाए एक ऐसा सुसमाचार आ रहा है कि लोग जो है उस सुसमाचार से पश्चात आपको हटा रहे है और ऐसे सुसमाचार से बचे रहे और मैं आपको और एक बात बताने वालों जो आ रही है और लोग जो है प्रबू के नाम को नहीं पुकार रहे है क्योंकि बाइबल कहता है और बजन सहीता में कहा है और सिव्नीति मान धर्मी है वो बुलाता है सिव्नी mens भोबुलाता है मैं आपको कहना चाहता हूँ और धर्मी the first is called Bible कहता है और धर्मी जब उसे पुकारता है तो सारे संकटों से उसे वो आजाद करता है And I want to tell you there are many things that you people are watching और मैं आपको कहना चाहत कुछा दो जितनी भी लोग यहां पर इस से मेरी डेख रहे हैं जो भी लोग देखते हैं वो दुशित हो रहे हैं मैं आपको कहना चाहते हो और जो लोग Bible पड़ते हुन सके मतलिवेशनी कुछ धर्मी है और जो लोग एशु की नाम को लेकर चलती हूँ इसक का मतलि में लिब निए को अधरी है और मैंने काफी सारे केस़स को देखा तरtså और मैं आपको कहना चाहतू हूँ कि मैं आपको एक च्चनाओती दे रहा हूं क्योंकि मैं आपको बताना चाहतो हो कि आपको ये जानकारी रखनी है ओ बुझे आशीज दे और मुझे ये कर ये सारे दिन खतम हो गए है मैं चाहता हूँ कि आप प्रभू के साथ एक समय जो है करीमी तोर पर बिताए और प्रभू जो है भड़न और प्रभू को जो है लोगों की जरुवत है प्रभू को लोगों की जरुवत नहीं है परमेश्वर को अकेले में लोगों की जरुवत है ताकि वो अकेले में आपके साथ सेवर काई करें क्योंकि आज की राज जो मैं बात करने वाला वो डरावनी है क्योंकि काफी सारे लोग आप प्रातना नहीं करते से और ध्यान रखे क्yaso आप क्रिश्टीवी पर देखते हैं क्रिश्टीवी पर क्या देखते हैं और अशलम ऑभिष्यक के बिना है रूगि आप क्रिश्टी पर देखते हैं सिर्फ जो है motivate करना लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ तीन साल से और मैं motivation के उपर प्रोचसान के उपर पढ़ रहा हूँ लेकिन वो प्रोचसान मेरी सहायता कभी ने किये है और वो प्रोचसान मुझे सिर्फ जो है फुलाता है लेकिन मेरी साहता कभी नहीं करता है लेकिन मैं आज आपको कहना चाहता है उससे बहार आ जाओ ये समय है कि आप सावत हो जाए क्या मैं आप से कुछ कहूँ सताव आने वाला है क्या आप तैयार है क्योंकि बाइबल कहता है और एक बहुत जो है एक गिरना आने वाला है आने वाले दिनों में जब सताव आएगा कौन रुखेगा और मैंने एक बातमी सुना नीज सुना परसेकुशन के बारे में सताव के बारे में क्या मैं आप से कहूँ और मैं काफी चकित हो गया और विश्वासी लोग ऐसी बात करते है और ये मेरे पास नहीं और ये मेरे साथ नहीं होगा क्यों फिर ऐसा क्यों और ये ऐसे लोग है जो प्रातना ही इन लोग है और ये मैं आपको कह रहा हूँ और आप किसकी सुनते हैं ये बात ध्यान रखे परमेशुर का वचन क्या कहता है ये देखें अपने आप के लिए परमेशुर के वचन को जो है पढ़े पवित्रा आत्मा ये सर्वोत्तम शिक्षक है और मैं आपको कहना चाहता हूँ आप इस दिनों में और खत्रा आ रहा है क्या पता खत्रा क्या है और जो मसी का जो कलीशिया है अगर वो प्रात्ना नहीं करेंगे मसी जो है वो कही पर नहीं रहेंगे फिर और एक क्रिसलम नाम का एक ग्रूप है गट है जो न्यू यॉयॉक में है और पिछले साल हमने न्यू यॉयॉक में ये सुना और वो येश्यू मसी का नाम जो है पूरे पृथवी से हटाना चाहते है और वो जो है उससे बदलना चाहते है किसी और नाम से तो मैं आपको पूछता हूँ कि आप क्या कर रहे हो इसके बारे में इंडिया में भारत में क्या कर रहे हो रहे हैं इसके बारे में आप क्या कर रहे हो आप किस बारे में प्रात्ना कर रहे हो और हम सिर्फ शेडियूल जो है उसे फॉलो कर रहे हैं और मैं बाइबल पढ़ता हूँ मैं प्रात्ना करता हूँ परमेश और मेरी सुनता है तो मैं आपको एक सवाल पूछना चाहता हूँ देखो कितने लोगों ने सुभा आज परातना किया सभी लोग हाथ उठाए अगर आपने सुभा परातना किया तो मेरा सवाल आपके लिए है हाथ नीचे मत करें उपर ही रखे आज की सुभा परमेशो ने आपसे क्या बात किया इस सभा में क्या करने आला है वो देखो ये प्रॉब्लम है और डिक बर्नल ने जो कहा मुझे काफी पसंद आप और मसी लोग जूट नहीं बोलते लेकिन जो पाप जूट करते हैं जूटा गाते हैं जूटा गाते हैं देखो घत्रा हर जगह पर है और हम एक आरामदा एक स्थिती में बैठे हैं और हम सभी को अयूब इसका एक्कीस वादय पढ़ना जरूरी है आपसे जो बात कर रह वो सच में काफी महतुपूर्ण है प्रातना क्या है क्या कोई प्रातना बता सकता है और हमने अब तक सुना है कि प्रातना करना मतलब परमेशर के साथ बात करना है और हम सुनते हैं कि प्रभू जो है लोगों से बात करता है प्रातना के दोरा हम इसे से बात करते रहते हैं लेकिन कुछ जो है ऐसे कंडिशन्स है प्रात्ना में अगर आप एक प्रात्नी पुरुश प्रात्नी अमहिला बनना चाहते हैं अपने आपको कुरुस पर डालना जरूरी है उसके लिए पहली बात जिस दिन आपका उधार होता है जिस दिन आपका उधार होता है और वो है उधार होना और उधार के बार बाइबल कहता है आपको परमेशुर का वचन पढ़ना है और जब आप परमेशुर का वचन पढ़ते हैं क्यों परमेशुर का वचन पढ़ते हैं जो परमेश्वर है उसके बारे में समझना जब परमेश्वर का वचन पढ़ते है और हम उसके हाथ, पैर और सब चीज़ के बारे में समझते है और हम यह जानते की परमेश्वर क्या कर सकता है जब हम परमेश्वर का वचन पढ़ते है क्या होता है क्या होता है होता है in the first three months और पहले तीन महिने ने और सिर्व हम वचन पढ़ते है सिर्व हम वचन पढ़ते है और हम सब चीज में उच्छ जाते है क्यों? क्योंकि हम जो है शरीर में लेकिन हम परमेशन हैं मैंसे नहीं कहा कि हमें शरीर में चलना है उसने कहा है कि आमें आत्मा में चलना है और वही तो महतुपुन बात उसने कही और उसने कहा कि तुम्हें वचन पढ़ना है और इसलिए युहन में कहा है और 6.67 में कहा है और जो वचन में बोलता हूँ आत्मा और जीवन है तो क्या कर रहे है आज की शाम जब हम वचन पढ़ते हैं पवित्रात्मा हमारे उपराता है कौन है पवित्रात्मा पवित्रात्मा और कोई नहीं लेकिन ये शुकी आत्मा है और जब पवित्रात्मा आपके उपराता है और वो हमेशा कहता कि खड़े हो जाओ वो हमें नहीं कहता कि खड़े हो जाओ और वो हमेशा कहता कि घुटना पर आओ और यही तो येशु कहता है और मैं आपको कहना चाता हूँ और बहुत लोग कहते कि मुझे येशु की तरह बनना है भाई अगर आपको येशु की तरह बनना है आपको तीन चीजों का पीछा करना है और आपको गेच्सेमिनी में जाना ज़रू है और गेच्सेमिनी ऐसी जगह है ज़ा पर प्रातना प्रातना करना था और दूसरी बात आपको यह करनी है और आपको जो है वो उस विल्डरनेस में जगल मेराना है परिक्षा के बाद परिक्षा के बाद परिक्षा होना है और जब जो जंगल की जो है आप उसमें घटम करते हो और तब आपके जिन्दगी में यहुदा होका होना ज़रूरी है अगर आपको यह शुचा